हेलो दोस्तों, आज 8 जनवरी 2021 और 8 जनवरी 2021 से जितने भी हरियाणा के करंट अफेयर क्वेश्चन बनते हैं हम सभी इस वीडियो में डिस्कस करेंगे और साथ साथ उनके बारे में कुछ एक्स्ट्रा फैक्ट भी पढ़ेंगे। और लास्ट में आपके लिए क्वेश्चन है, देखते हैं आपकी तैयारी किस लेवल पर पहुंच चुकी है और आप इस करंट अफेयर की वीडियो फाइल नीचे डिस्क्रिप्शन से डाउनलोड कर सकते हैं। तो चलते हैं पहले क्वेश्चन पर। क्वेश्चन नंबर वन है, हरियाणा के किस जिले में अंतर्राष्ट्रीय स्तर का क्रिकेट स्टेडियम बन रहा है? तो राइट आंसर होगा ऑप्शन ए, फरीदाबाद जिले में। हरियाणा के फरीदाबाद जिले में अंतर्राष्ट्रीय स्तर का क्रिकेट स्टेडियम बन रहा है वर्तमान में, आपको याद रखना। और मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन है ये, आपको इसके बारे में कुछ और एक्स्ट्रा फैक्ट बता देता हूँ दोस्तों, इसकी फुल डिटेल के साथ एक्सप्लेनेशन करते हैं। फरीदाबाद का नाहर राजा नाहर सिंह क्रिकेट स्टेडियम अब अंतर्राष्ट्रीय स्तर का क्रिकेट स्टेडियम बन रहा है। आपको याद रखना है कि फरीदाबाद में राजा नाहर सिंह क्रिकेट स्टेडियम भी है, अब उसे ही अंतर्राष्ट्रीय स्तर का क्रिकेट स्टेडियम बनाने जा रही है हरियाणा सरकार। अब इसके बारे में और जान लेते हैं। करीब 115 करोड़ रुपए की लागत से राजा नाहर सिंह स्टेडियम को ऑस्ट्रेलिया के सिडनी क्रिकेट ग्राउंड की तर्ज पर एक नए सिरे से बनाया जाएगा। ऑस्ट्रेलिया के सिडनी ग्राउंड की तरह बनाया जाएगा इस स्टेडियम को, ये भी आपको याद रखना है। अब राजा नाहर सिंह क्रिकेट स्टेडियम का इतिहास जान लेते हैं, इसकी स्थापना कब हुई थी और यहाँ क्या पर किस किस देशों के बीच में खेल हो चुके हैं। राजा नाहर सिंह क्रिकेट स्टेडियम यूँ तो 22 नवंबर उन्नीस सौ बयासी को देश के क्रिकेट स्टेडियम के रूप में उभर कर आया था, जब हरियाणा व सेना की टीमों के बीच में पहली बार रणजी ट्रॉफी मैच यहाँ पर खेला गया था। उसके बाद जनवरी उन्नीस सौ सतासी में भारत दौरे पर आई पाकिस्तान की टीम ने यहाँ बोर्ड एकादश के खिलाफ तीन दिवसीय मैच भी हो चुका है और तब उसके कप्तान थे पाकिस्तान टीम के इमरान खान, जो पाकिस्तान के प्रधानमंत्री रह चुके हैं। वर्ष 2006 में भारत इंग्लैंड के बीच अंतिम एक दिवसीय मुकाबला मुकाबला भी हो चुका है इसी नाहर राजा क्रिकेट स्टेडियम में। चूँकि मैच आयोजित होने बंद हो चुके थे तो इसका कार्य या मरम्मत भी बंद हो चुकी थी, लेकिन अब इसे दोबारा से मरम्मत या नए अंतर्राष्ट्रीय स्तर के रूप में विकसित किया जा रहा है। और पूर्व रणजी खिलाड़ी ट्रॉफी खिलाड़ी संजय भाटिया ने कई बार इस स्टेडियम के निर्माण या जीर्णोद्धार के लिए आवाज़ भी उठाई है, भी आपको याद रखना है और आपके लिए मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन है ये। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। क्वेश्चन नंबर दो है, हरियाणा की किस यूनिवर्सिटी की डॉक्टर उमा कुमारी शाह को वुमेन इंस्पायर अवार्ड 2021 मिला है? तो यह किस यूनिवर्सिटी की है? तो राइट आंसर होगा ऑप्शन ए, यह सी बी एल यूनिवर्सिटी की है, चौधरी बंसी लाल यूनिवर्सिटी की डॉक्टर उमा कुमारी शाह को वुमेन इंस्पायर अवार्ड 2021 मिला। आपको बता देते हैं इसके बारे में कुछ एक्स्ट्रा फैक्ट। चौधरी बंसी लाल विश्वविद्यालय के मीडिया एंड कम्युनिकेशन स्टडीज विभाग की सहायक प्रोफेसर डॉक्टर उमा कुमारी शाह को केंद्रीय मंत्री नितिन गडकरी के हाथों से वर्ष 2021 का वुमेन इंस्पायर अवार्ड मिला है और इन्हें सम्मान उन्हें रेडियो ऑरेंज एवं जोन्स लिफ्ट द्वारा नागपुर में आयोजित वुमेन इंस्पायर अवार्ड समारोह में साहित्य लेखन में विशिष्ट योगदान के लिए इन्हें यह अवार्ड दिया गया, ये भी आपको याद रखना है। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर।
क्वेश्चन नंबर तीन है, हरियाणा के किसानों की आय में वृद्धि के लिए नाबार्ड ने स्टेट क्रेडिट प्लान के तहत कितने करोड़ रुपए देने की घोषणा की है? तो नाबार्ड कितने करोड़ रुपए देने की घोषणा कर चुका है हरियाणा के किसानों की आय में वृद्धि के लिए? तो राइट आंसर होगा ऑप्शन बी, एक लाख चौवन हज़ार दो सौ पचपन पॉइंट चार नौ करोड़ रुपए देगा नाबार्ड हरियाणा के किसानों की आय को वृद्धि करने के लिए, आपको याद रखना है। अब इसके बारे में कुछ और पढ़ लेते हैं। हरियाणा में किसान आय की वृद्धि के लिए नाबार्ड स्टेट क्रेडिट प्लान के तहत एक लाख चौवन हज़ार दो सौ पचपन करोड़ रुपए की सहायता देगा। मुख्यमंत्री मनोहर लाल ने नाबार्ड का स्टेट फोकस पेपर 2021-22 का भी विमोचन किया। इसी के साथ मुख्यमंत्री मनोहर लाल ने स्टेट फोकस पेपर 2021-20 का 22 का भी विमोचन किया है, भी आपको याद रखना है। अब बात करें नाबार्ड की स्थापना कब हुई थी, तो नाबार्ड की स्थापना हुई थी 12 जुलाई उन्नीस सौ बयासी में और इसका मुख्यालय है मुंबई में या हेडक्वार्टर मुंबई में, ये भी आपको याद रखना है। और उसका चेयरमैन या प्रबंधक है गोविंदा राजोलू चिंतला, ये भी आपको याद रखना है। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। क्वेश्चन नंबर चार है, हरियाणा राज्य परिवार पहचान पत्र योजना लागू करने वाला देश में कौन सा राज्य बन चुका है हरियाणा? तो हरियाणा राज्य परिवार पहचान पत्र योजना लागू करने वाला देश में कौन से नंबर का राज्य बन चुका है? तो राइट आंसर होगा ऑप्शन ए, हरियाणा ऐसा पहला राज्य है जिसने परिवार पहचान पत्र योजना लागू की है, ये भी आपको याद रखना है। अब इसके बारे में कुछ और फैक्ट पढ़ लेते हैं। परिवार पहचान पत्र पर सत्यापित डाटा सरकारी सेवाओं को लाभ देने के आधार बनेगा, यानी कि इस आधार पर सरकारी सेवाएं दी जाएगी परिवार पहचान पत्र वाले परिवारों को। अभी तक एक सौ एक सौ चौदह सरल सेवाओं को पीपी यानी परिवार पहचान पत्र से जोड़ा जा चुका है। बहुत जल्द प्रदेश सरकार पाँच सौ चौवालीस सेवाओं का लाभ भी पीपी के तहत दिया जाएगा, ये भी आपको याद रखना है। और मेरी फसल मेरा ब्यौरा पोर्टल को भी 11 जनवरी से पीपी यानी परिवार पहचान पत्र से जोड़ा जाएगा, ये भी आपको याद रखना है। दोस्तों अगर आपको वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दे और साथ में बेल आइकन दबा दे ताकि आने वाली हर वीडियो की जानकारी आपको मिलती रहे और आपकी तैयारी बेहतर तरीके से चलती रहे। तो चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। क्वेश्चन नंबर पाँच है, हरियाणा सरकार ने किस आर्थिक सहायता देने वाली योजना को बंद कर दिया है? आपके लिए मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन है भी, हरियाणा सरकार ने किस योजना को बंद कर दिया है? तो इसका राइट आंसर होगा option D, doctor Shyama Prasad Mukherjee योजना को हरियाणा सरकार ने बंद कर दिया पूरी तरह से, आपको याद रखना है। अब इसके बारे में बता देते हैं डॉक्टर श्यामा प्रसाद मुखर्जी योजना क्या थी, दोस्तों इसकी फुल डिटेल के साथ एक्सप्लेनेशन करेंगे। हरियाणा सरकार ने डॉक्टर श्यामा प्रसाद मुखर्जी दुर्घटना सहायता योजना को बंद कर दिया है, आपको याद रखना है। पहले यह योजना राजीव गांधी परिवार बीमा योजना के नाम से जानी जाती थी, इसे भी आपको याद रखना है। एक अप्रैल 2006 को कांग्रेस सरकार द्वारा राजीव गांधी परिवार बीमा योजना की शुरुआत की गई थी। इसमें 18 से 60 वर्ष तक के हरियाणा निवासी को विभिन्न प्रकार की दुर्घटना या मृत्यु होने पर उसके परिवार को एक लाख रुपए तक आर्थिक सहायता दी जाती थी। वर्तमान मौजूदा सरकार ने 1 अप्रैल 2017 को इसका नाम बदलकर डॉक्टर श्यामा प्रसाद मुखर्जी सहायता योजना कर दिया था, ये भी आपको याद रखना है। गत इकतीस दिसंबर को सोशल जस्टिस एंड एम्पावरमेंट विभाग की तरफ से एक आदेश जारी करते हुए सूचना जारी की गई है कि यह योजना इकतीस मार्च 2020 से बंद कर दी गई है। अभी आपको याद रखना है, इकतीस मार्च 2020 से इसे बंद कर दिया है, लेकिन सूचना इसकी अब दी गई है इकतीस दिसंबर को, आपको ये भी याद रखना है। और इसका पहले नाम था राजीव गांधी परिवार बीमा योजना, जिसे खट्टर सरकार ने एक अप्रैल 2017 को इसका नाम बदलकर डॉक्टर श्यामा प्रसाद मुखर्जी दुर्घटना सहायता योजना कर दिया था। आपके लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है भी। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। क्वेश्चन नंबर छः है, हरियाणा सरकार किस नई स्कूल नीति को लागू करने जा रही है? तो हरियाणा सरकार किस नई स्कूल नीति को लागू करने जा रही है? तो राइट आंसर होगा ऑप्शन सी, नई स्कूल बैग नीति को लागू करने जा रही है हरियाणा सरकार। और ये नई स्कूल बैग नीति है क्या, इसके बारे में बता देता हूँ मैं आपको फुल डिटेल के साथ। हरियाणा सरकार नई स्कूल बैग नीति का अनुसरण कर रही है, इनकी से लागू करने जा रही है, जिसे प्रदेश के तमाम सरकारी व प्राइवेट स्कूलों पर लागू किया जाएगा। खास बात यह है कि इस नीति के तहत स्कूलों की पहली व दूसरी कक्षा में पढ़ने वाले छात्रों को होमवर्क नहीं दिया जाएगा, इनकी उन्हें घर पर काम करने के लिए काम नहीं दिया जाएगा और इसके साथ ही स्कूल बैग का वजन भी कई गुना कम हो जाएगा। यानी कि सभी विद्यार्थियों का स्कूल बैग का वजन भी कम करने जा रही है हरियाणा सरकार। उनके लिए एक योजना तैयार कर रही है कि किस योजना के तहत इनका स्कूल बैग का वजन कम किया जा सके या उनकी क्लासों को किस प्रकार लगाया जा सके ताकि वे कम से कम किताब लेकर स्कूल में जाए, ताकि उन पर बोझ ना पड़े। आपको ये भी याद रखना है। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। क्वेश्चन नंबर सात है, हरियाणा के किस जिले में राष्ट्रीय पल्स पोलियो अभियान चलाया जाएगा? तो हरियाणा के किस जिले में राष्ट्रीय पल्स पोलियो अभियान चलाया जाएगा? तो राइट आंसर होगा ऑप्शन डी, पंचकूला जिले में राष्ट्रीय पल्स पोलियो अभियान चलाया जाएगा। इसको आप याद रखना है। अब इसके बारे में कुछ और बता देता हूँ मैं आपको। पंचकूला जिले में राष्ट्रीय पल्स पोलियो अभियान के तहत 17 से 19 जनवरी तक जिला के इकहत्तर हज़ार चार सौ तिरासी से अधिक बच्चों को पोलियो की खुराक पिलाने का लक्ष्य निर्धारित किया है। उपायुक्त या डीसी मुकेश कुमार आहूजा ने बताया कि राष्ट्रीय कार्यक्रम हर साल चलाया जाता है। भारत देश पोलियो से मुक्त तो हो चुका है, लेकिन पड़ोसी देशों से आने वाले नागरिकों के कारण यह रोग न फैले इसके लिए इसके लिए विभाग द्वारा पोलियो उन्मूलन अभियान जारी रखा जाता है। इनकी फिर भी यह अभियान जारी रखा जाता है ताकि दूसरे देशों से आने वाले व्यक्तियों से भी पोलियो दोबारा ना फैले। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। क्वेश्चन नंबर आठ है, हरियाणा के गुरुग्राम जिले का नया जिला उपायुक्त या डीसी किसे नियुक्त किया गया है? तो राइट आंसर होगा ऑप्शन बी, यश गर्ग को गुरुग्राम जिले का नया डीसी या जिला उपायुक्त नियुक्त किया गया। आपको ये भी याद रखना है। और इससे पहले अमित खत्री वहाँ के डीसी थे, लेकिन ये दो साल के लिए दो साल के लिए अवकाश या छुट्टी लेकर विदेश में चले गए हैं और इसके स्थान पर अब यश गर्ग गुरुग्राम के डीसी होंगे। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। क्वेश्चन नंबर नौ और आपके लिए मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन है, हरियाणा के किस जिले में विश्व स्तरीय पार्क बनेगा? तो हरियाणा के किस जिले में अंतर्राष्ट्रीय स्तर का पार्क बनने जा रहा है? तो राइट आंसर होगा ऑप्शन सी, पंचकूला जिले में अंतर्राष्ट्रीय स्तर का पार्क बनने जा रहा है। आपको याद रखना, आपके लिए मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन है ये। और इसके बारे में और कुछ बता देता हूँ फैक्ट।
विधानसभा अध्यक्ष ज्ञानचंद गुप्ता ने कहा है कि पंचकूला में एक ऐसा पार्क विकसित होगा जिसे पंचकूला ही नहीं, नहीं बल्कि भारत और विश्व के लोग भी देखने आएंगे। आपको याद रखना है। इसलिए इसके सेक्टर तेईस में चौबीस एकड़ यानी कि चौबीस किलो में इसके लिए भूमि चयनित की गई है। इसमें छः एकड़ पर मैरिज पैलेस बनेगा और अठारह एकड़ में विश्व स्तरीय पार्क विकसित किया जाएगा। और इस पार्क को स्टेट ऑफ आर्ट पार्क भी कहा जाएगा। और स्टेट ऑफ आर्ट पार्क का डिजाइन लैंडस्केपिंग एवं बागवानी विशेषज्ञ डॉक्टर सतीश नरूला तैयार कर रहे हैं इसका डिजाइन। इस पार्क का आपको ये भी याद रखना है। और पार्क में लोगों को स्वास्थ्य के प्रति जागरूक करने के लिए गार्डन ऑफ फाइव सेक्सीज होगा, इनकी यह भी इसमें पार्क में विकसित की जाएगी ताकि लोगों को उनके स्वास्थ्य के बारे में बताया जा सके। और इसी के तहत सकन गार्डन और बुलबुल यह भी एक साथ होगी। पार्क में बुलबुले बुलबुले ये बनाई जाएंगी। और पार्क के अंदर ही अंतर्राष्ट्रीय स्तर का साइकिल ट्रैक भी बनाया जाएगा, आपको आपको याद रखना है। और इसकी घोषणा की है विधानसभा अध्यक्ष ज्ञानचंद गुप्ता ने, क्योंकि इनका यह सपना था कि पंचकुला में एक ऐसा पार्क बलो बने जो विश्व स्तर पर अपना नाम रोशन करे। आपको याद रखना है। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। दोस्तों अब आ गया रिवीजन टाइप। हमने जो भी क्वेश्चन पढ़े उनका हम फटाफट से रिवीजन कर लेता ताकि आपको क्वेश्चन लंबे समय तक याद रहे। क्वेश्चन नंबर वन है, हरियाणा के किस जिले में अंतर्राष्ट्रीय स्तर का क्रिकेट स्टेडियम बनने जा रहा है? तो यह राइट आंसर होगा फरीदाबाद के स्टेडियम नाहर राजा स्टेडियम को अंतर्राष्ट्रीय स्तर का क्रिकेट स्टेडियम बनाने जा रही है हरियाणा सरकार। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर दो, हरियाणा की किस यूनिवर्सिटी की डॉक्टर उमा कुमारी शाह को वुमेन इंस्पायर अवार्ड दो हज़ार इक्कीस मिला है? तो यह मिला C B L U Chaudhary Bansilal university Bhiwani को कि डॉक्टर उमा कुमारी शंकर को वुमेन इंस्पायर अवार्ड दो हज़ार इक्कीस मिला है। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर तीन, हरियाणा के किसानों की आय में वृद्धि के लिए नाबार्ड ने स्टेट क्रेडिट प्लान के तहत कितने करोड़ रुपए देने की घोषणा की है? तो यह घोषणा की है एक लाख चौवन हज़ार दो सौ पचपन पॉइंट चार नौ करोड़ की घोषणा की है नाबार्ड ने। और नाबार्ड की स्थापना हुई थी बारह जुलाई उन्नीस सौ बयासी को। हेडक्वार्टर है मुंबई में और इसका चेयरमैन या प्रबंधक है गोविंदा राजुलू चिंतला। आपको ये भी याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं क्वेश्चन नंबर चार पर, हरियाणा सरकार परिवार पहचान पत्र योजना लागू करने वाला देश में कौन से नंबर का राज्य बन चुका है? तो हरियाणा ऐसा पहला राज्य बन चुका है जिसने परिवार पहचान पत्र योजना लागू की है। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर पाँच, हरियाणा सरकार ने किस आर्थिक सहायता देने वाली योजना को बंद कर दिया है? तो राइट आंसर है डॉक्टर श्यामा प्रसाद मुखर्जी योजना को हरियाणा सरकार ने बंद कर दिया है। और इसकी शुरुआत हुई थी एक अप्रैल दो हज़ार छः में। उसका पहले नाम था राजीव गांधी परिवार बीमा योजना, जिसे हरियाणा सरकार ने दो हज़ार सत्रह में डॉक्टर श्यामा प्रसाद मुखर्जी योजना नाम दिया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर छः, हरियाणा सरकार किस नई स्कूल नीति को लागू करने जा रही है? तो यह नई स्कूल बैग नीति को लागू करेगी हरियाणा सरकार, जिसके तहत विद्यार्थियों के बैग का वजन भी कम किया जाएगा और पहली व दूसरी कक्षा के विद्यार्थियों को होमवर्क नहीं दिया जाएगा। ये भी आपको याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हरियाणा के किस जिले में राष्ट्रीय पल्स पोलियो अभियान चलाया जाएगा? तो यह चलाया जाएगा पंचकूला जिले में।
नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर आठ, हरियाणा के गुरुग्राम जिले का नया जिला उपायुक्त या डीसी किसे नियुक्त किया गया है? तो यह नियुक्त किया गया है यश गर्ग को, आपको याद रखना है। क्वेश्चन नंबर नौ है, हरियाणा के किस जिले में विश्व स्तरीय पार्क बनेगा? तो यह बनेगा पंचकूला में, और आपके लिए मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन है ये। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन लास्ट वीडियो क्वेश्चन है। लास्ट वीडियो मैंने आपसे क्वेश्चन पूछा था, हरियाणा के किस जिले में प्रदेश का पहला चोट स्वास्थ्य लाभ केंद्र स्थापित होगा? बहुत से बच्चों ने राइट आंसर दिया, थैंक यू सो मच उनका आंसर दे देने के लिए, क्योंकि अगर आप किसी भी आंसर को लिख कर देखते हैं या कमेंट करते तो आंसर आपको लंबे समय तक याद रहता है, जिससे आपको एग्जाम में हेल्प मिलती है। तो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन बी, पंचकूला जिले में हरियाणा प्रदेश का पहला पहला चोट स्वास्थ्य लाभ केंद्र स्थापित होगा और दूसरा होगा रोहतक में। और ये कुल मिलाकर चार स्थापित हो गए, लेकिन दो की जगह ही चयनित की गई है और दो की जगह बाद में चयनित की जाएगी, अभी आपको याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन फॉर यू, आज का के लिए आपके क्वेश्चन है, देखते हैं आपकी तैयारी किस लेवल पर पहुंच चुकी है। हरियाणा के किस जिले में प्रदेश का पहला कचरा निस्तारण प्लांट बन रहा है? तो ये किस जिले में बन रहा है? दोस्तों अगर आपको इस क्वेश्चन का आंसर पता तो कमेंट बॉक्स में कमेंट जरूर करना, क्योंकि कमेंट करने से या लिखने से आपको क्वेश्चन लंबे समय तक याद रहता है। और थैंक यू सो मच आपका वीडियो देखने के लिए।